मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन से बहुत बड़ा एक अनाउंसमेंट हुआ है। श्री रमेश पोखरियाल निशंक ने अनाउंसमेंट किया है कि जो टीईटी का सर्टिफिकेट अभी सिर्फ सेवन इयर्स के लिए valid होता था वो अब Lifetime के लिए valid रहेगा। तो क्या है कंप्लीट न्यूज़ देख लेते हैं और आज ही की डेट में ये आ, आया है, अनाउंसमेंट हुआ है। Validity period of teachers eligibility test qualifying certificate extended from seven years to lifetime. Shri Ramesh Pokhriyal Nishank. Union Education Minister Shri Ramesh Pokhriyal Nishank announced that government has decided to extend the validity period of teachers eligibility test qualifying certificate from 7 years to lifetime with retrospective effect from 2011. The respective state governments, union territories will take necessary action to revalidate, issue fresh TET certificate to those candidate candidates whose period of 7 years has already elapsed, he added. जिन लोगों का TET certificate का आ, सर्ट जो सर्टिफिकेट था वो सिर्फ सेवन इयर्स के लिए था और अब वो इलैप्स्ड हो रहा है या उसका समय कंप्लीट हो गया, तो उनके लिए फिर से फ्रेश नए सर्टिफिकेट जारी किए जाएंगे उन सभी पास कैंडिडेट्स के लिए जिसकी वैलिडिटी Lifetime की होगी। Shri Pokhriyal said this will be a positive step in increasing the employment opportunities for candidates aspiring to make a career in the teaching field. तो जो भी टीचर्स बनना चाहते हैं अब उनको बार बार टीईटी का पेपर नहीं देना है, टीईटी का एग्ज़ाम सिर्फ एक बार ही देना है और उसकी वैलिडिटी Lifetime रहेगी। सभी स्टेट गवर्नमेंट को आ, इस ऐसा आदेशित किया जाएगा और रमेश पोखरियाल जी कहते हैं कि आ, सभी को ऑर्डर किया जाएगा कि फ्रेश सर्टिफिकेट जारी किए जाएं, रीवैलिडेट किए जाएं, जिनकी वैलिडिटी नहीं रही है उनको भी रीवैलिडेट किया जाए। और teachers eligibility test is one of the essential qualifications for a person to be eligible for appointment as a teacher in schools. The guidelines dated 11 February 2011 of the National Council for Teacher Education NCTE laid down the TET would be conducted by the state governments and the validity of the TET certificate was 7 years from the date of passing TET. तो ये ग्यारह फरवरी 2011 से में ये गाइडलाइन जारी हुई थी एनसीटीई की तरफ से कि टीईटी कंडक्ट किया जाएगा स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, और वैलिडिटी जो होगी TET certificate की वो सेवन इयर्स की होगी। तो टीचर्स बन टीचर बनने के लिए इसेंशियल क्वालिफिकेशन थी एक व्यक्ति के लिए आ, किसी भी स्कूल में अपॉइंटमेंट टीचर का पाने के लिए कि उसको टीईटी पास करना होता था। तो अब ये बहुत ही अच्छी न्यूज़ है जो भी एस्पायरिंग कैंडिडेट्स हैं कि अब ये उनको हेडक नहीं रहेगा बार बार या सर्टिफिकेट हमारा अनवैलिड होने का।
तो अब टीईटी की जो क्वालिफाइंग सर्टिफिकेट टीईटी की वैधता सेवन ईयर्स से लाइफ टाइम हो गई, सेवन ईयर्स से उसको बढ़ा करके लाइफ टाइम कर दिया गया है। ये कह सकते हैं हम कि अब टीईटी की मान्यता सात साल की बजाय ताउम्र रहेगी, ऐसा शिक्षा मंत्रालय ने आदेश जारी किया है। और जो केंद्र सरकार शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए भी जो मान्यता सात साल थी, वो भी CTET वाला भी लाइफ टाइम रहेगा। और एक बार टीईटी पास करने पर ये जीवन भर के लिए मान्य रहेगा। शिक्षा मंत्रालय ने इस फैसले से शिक्षक की नौकरी का सपना देखने वाले लाखों युवाओं को फ़ायदा होगा, ऐसा शिक्षा मंत्रालय का कहना है। और ये व्यवस्था सन 2011 से लागू की गई थी। अब उन सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को जिनके राज्य उम्मीदवारों का TET CERTIFICATE सात साल बाद समाप्त हो रहा है, उन्हें नया फ्रेश सर्टिफिकेट जारी करना होगा, ऐसा इस ऑर्डर के अकॉर्डिंग है। तो सीबीएसई जो है तो वो हर साल CTET का एग्ज़ाम दो बार आयोजित होता था, पहली परीक्षा जुलाई में और दूसरी दिसंबर में होती थी। तो CTET का जो फर्स्ट पेपर होता था वो क्लास वन से फाइव तक के लिए ही होता था, जो भी उसमें क्वालिफाई फिफ्थ तक के टीचर बनने के लिए पेपर फर्स्ट देना होता था, सिक्स से एट तक के लिए सेकंड पेपर देना होता था। तो जो ये योग्यताएँ हैं तो ये वैसी ही रहेंगी, बस खाली चेंजेस हुए हैं कि जो सर्टिफिकेट है, जैसे उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यूपी टीईटी जो होती थी वो पाँच साल के लिए मान्य होती थी, वैसे ही CTET सात साल के लिए होती थी। लेकिन अब जो है ये लाइफ टाइम रहेंगे सभी सर्टिफिकेट, चाहे TET हो चाहे CTET हो, और ये स, इनकी सभी की मान्यता लाइफ टाइम के लिए रहेगी। So thanks for watching and will meet you again with next updates. और इसी तरह के अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही इस न्यूज़ को शेयर करें। And thanks for watching.